तो नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ, ये आज हमारा जो टॉपिक होने वाला है ये EMMC के ऊपर। आज हम लोग जो सीखने वाले हैं वो EMMC के बारे में सीखने वाले हैं। कि आज हम आपको बताने वाले हैं कि हमारे मोबाइल फ़ोन में EMMC क्या होता है, EMMC को बोर्ड में पहचाना कैसे जाता है और EMMC से मोबाइल फ़ोन में क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और उनको मदरबोर्ड में कैसे पहचानते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-TECH INSTITUTE Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहां पर आपको मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप है इस तरीके से टेक्निकल रिपेयरिंग का कोर्स सिखाए जाते हैं। यहाँ पर हम लोग आपको बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। तो दोस्तों ये जो वीडियो हम लेकर के आए हैं ये सारे मोबाइल फ़ोन में आईसीओ के बारे में वीडियो लेकर के आए हैं कि मोबाइल फ़ोन के अंदर जितनी भी सारी आईसियाँ आती हैं वो आईसियाँ काम कैसे करती हैं, इसके बारे में आईसी के बारे में मैंने एक पूरा सीरीज निकाला है, क्योंकि हमारे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भाई थे जिन लोगों ने कमेंट किया था कि सर आपके माध्यम से हम बहुत सारी चीज़ों को सीख भी रहे हैं, लेकिन हमको आईसीयू के बारे में नॉलेज नहीं है, जिस कारण से मेरे पास फ़ोन आते हैं वो वापस चले जाते हैं, या उस पर हम लोग उल्टा सीधा हिट मार देते हैं या अपने मन से कोई गलत काम कर देते हैं, या मोबाइल फ़ोन में आईसीयू को ना पता होने की वजह से हम बोर्ड में तो रिपेयरिंग का काम ही नहीं करते, बस सिर्फ काम्बो चेंज कर देते हैं, ग्लास चेंज कर देते हैं, charging pin, speaker, ringer, mic change कर देते हैं, या अंदर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको हम लोग नहीं रिपेयर करते। क्यों नहीं रिपेयर करते? क्योंकि जहाँ पर भाई हाथ कमज़ोर होता है वहाँ पर हाथ डालने में मज़ा नहीं आता, और दूसरी बात का कल को कोई बोर्ड खराब हो गया, कोई दिक्कत हो गई तो बात हो जाती है। तो आज दोस्तों ये जो हमारा जो टॉपिक होने वाला है ये EMMC के ऊपर होने वाला है। इससे पहले मैंने CPU के बारे में वीडियो दिया हुआ था, आज जो मैं आपको वीडियो EMMC के बारे में देने वाला हूँ, इसी तरीके से हमारे मोबाइल फ़ोन में 10 से 12 14 तरह की आईसी होती हैं जो हमारे मोबाइल फ़ोन में मोबाइल फ़ोन को चलाती हैं। हम लोग एक एक करके जितनी भी सारी आईसियाँ होती हैं सारी आईसी के बारे में डिटेल से स्टेप बाय स्टेप आपको वीडियो दे रहे हैं, ताकि हम वीडियो के माध्यम से सीख सकें, जान सकें और हमारे ट्रेनिंग देने का तरीका भी आप समझ सकें कि किस तरीके से आपको सिखाया जाता है और कैसे आप जब आप आएंगे तो और भी चीज़ों के बारे में आपको सीखने को मिलेगा। तो ये सिखाने का जो तरीका है, ये वे है, क्या कॉन्सेप्ट है, क्या लॉजिक है, सब चीज़ों को आपको वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर और हम आपको और सब चीज़ों के बारे में सिखाते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है कि EMMC, जैसे कि आप देखेंगे मैंने बोर्ड में बहुत सारी अलग अलग तरीके की EMMC मैंने कलेक्ट किया है। ये एक हमारी ये EMMC लगी है, ये दोनों का डिजाइन सेम है, इसका डिजाइन अलग है, इसका डिजाइन अलग है। तो ये अलग अलग तरीके के जो EMMC हैं जिन्हें देख करके आप समझ सकते हैं कि आज जो हम आपको टॉपिक बताने वाले हैं EMMC के बारे में। तो चलिए दोस्तों हम लोग आगे टॉपिक में चलते हैं। ये वो आईसियाँ हैं जो बोर्ड में मैंने माइक्रोस्कोप के सामने नीचे रखा हुआ है, जो आप लोग देख रहे हैं इस तरीके से।
ये सारी IC होती हैं, ये हमारे जो बोर्ड का पैड होता है इस पैड के ऊपर लगी होती हैं। जैसे आप देखेंगे ये मदरबोर्ड है, क्वालकॉम प्रोसेसर लगा है, ये आपका MMC chip है जो यहाँ पर लगी होती है। तो चलो मैं आपको वीडियो के माध्यम से आगे आपको बताता हूँ और आपको आगे की जानकारी देता हूँ। MMC का जो पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक मल्टीमीडिया कार्ड या एम्बेडेड मल्टीमीडिया कार्ड कह सकते हैं। ये एक हमारी एक स्टोरेज IC होती है जो मोबाइल फ़ोन में लगी होती है और हमारे मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो इसी IC के अंदर स्टोर होता है। emmc IC में सॉफ्टवेयर स्टोर होता है या CPU के पास लंबी सी लगी होती है। तो emmc IC की पहचान क्या होती है? emmc IC जो होती है वो CPU के पास में लंबी सी लगी होती है, मतलब जहाँ पर भी हमारे मोबाइल फ़ोन में CPU लगा होता है तो CPU के पास में लंबी सी लगी होती है। emmc IC में Samsung, SanDisk, Kingston, Micron, Hynix, Synnex, KMO200 ETC। तो बहुत सारी कंपनी का जो emmc IC होती हैं जो हमारे मोबाइल फ़ोन में लगी हुई। अच्छा, ये जो IC जो मैंने आपको नाम बताया ये सर मोबाइल फ़ोन में स्टोरेज बनाने वाली है। स्टोरेज का मतलब है जो आपका स्टोरेज मीडिया होता है, जैसे अगर आप पेन ड्राइव बात करें या हार्ड डिस्क से बात करें या ये चीज़ें जो होती हैं स्टोरेज बनाती है, जहाँ पर हम लोग डाटा वगैरह जो इलेक्ट्रॉनिक्स का जो डाटा, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो डाटा होता है वो हम लोग इसके अंदर स्टोर करते हैं। तो ये वही कंपनियां हैं, आज वही कंपनियां आपको MMC बना करके दे रही हैं MMC के रूप में, जहाँ पर आप मोबाइल फ़ोन में लगी होती है सॉफ्टवेयर आपका स्टोर करती है। तो सैमसंग की आती है, स्कैंडिस्क की आती है, किंगस्टन की आती है, माइक्रोन आती है, हाइनेक्स है, साइनेक्स है, KMOZ00 ऐसा कुछ करके लिखा होता है। तो ये जितनी भी emmc IC पाई जाती हैं सारे emmc IC में ऐसे मोबाइल फ़ोन में लगी होती हैं।
emmc IC corrupt या खराब होने पर set logo restart dead ETC problem आती है। अगर emmc IC खराब हो जाती है तो हमारा मोबाइल फ़ोन क्या हो जाता है, डेड हो जाता है या रीस्टार्ट होने लगता है, लोगों पे खड़ा हो जाता है। तो इस तरीके से बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम आती है, तो प्रॉब्लम से हम लोग समझ जाते हैं कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन में emmc IC खराब हो गई या emmc IC के अंदर प्रॉब्लम आ गई है। अब हम लोग देखते हैं कि बोर्ड में emmc IC जो होती है वो हमको दिखाई कैसे देती है और ये बोर्ड में हम लोग उसको कैसे पहचानते हैं, CPU के पास में लगी होती है तो उसको कैसे दिखाई देती है। तो चलिए मैं थोड़ा दोस्तों आपको बोर्ड में भी दिखाता हूँ कि जैसे मेरे पास ये बोर्ड है, इस बोर्ड के अंदर देखेंगे कि emmc IC को कैसे पहचानते हैं। आज के टॉपिक में वीडियो में हम लोग दोस्तों emmc IC के बारे में पूरा कवर करने वाले हैं और मैं आपको पूरा डिटेल से जानकारी देने वाला हूं। अगर आज की वीडियो अगर आप पूरा अच्छे से समझ लेंगे तो समझ लीजिए आपको सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने या हार्डवेयर रिपेयरिंग करने में इससे संबंधित आने वाली प्रॉब्लम के बारे में बहुत अच्छे से आप जान जाएंगे। जैसे अगर आप देखेंगे तो ये सबसे बड़ी IC लगी जिसमें क्वालिकॉम लिखा हुआ है, तो ये तुम्हारा CPU IC है। उसके बाद ये देखेंगे तो ये तुम्हारी emmc IC है। अगर इस emmc IC में थोड़ा सा अगर आप गौर से देखेंगे तो ये देखिए आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। अगर आप करेंगे तो मैं थोड़ा सा तिरछा करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए KMG लिखा है, तो KMGDD 601BG इस तरीके से ये आपकी IC लगी है। तो ये कौन सी IC है हमारी, emmc IC। ये IC के अंदर हमारा क्या होता है, सॉफ्टवेयर स्टोर होता है। दिखाई दे रहा है सभी को? तो ये IC के अंदर हमारा क्या होता है, सॉफ्टवेयर स्टोर होता है। अगर सॉफ्टवेयर संबंधित कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हम लोग इसी IC को क्या करते हैं, चेक करते हैं। ये इसका नंबर लिखा होता है, ये emmc IC आपकी लगी हुई है, ये आपका सी क्वालिकॉम लिखा हुआ है, तो ये आपका CPU है और ये emmc IC। अगर आप चेंज करेंगे तो इस नंबर के हिसाब से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं और जो भी बोर्ड आते हैं उस बोर्ड में से आप इसको चेंज करने पर इसको प्रोग्रामिंग भी करना पड़ता है, सॉफ्टवेयर भी करना पड़ता है, या और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो करना होता है, जो आपको आगे डिटेल में आपको बताया जाएगा। तो पहले मैं फ़िलहाल हार्डवेयर के बारे में मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा था। तो ये हमारी emmc IC जो है ये काम करते हैं। अब देखिए हमारी जो emmc IC है इसको काम करने के लिए या इसके डाटा को रीड राइट करने के लिए कुछ सिग्नल की भी ज़रूरत पड़ती है। जैसे सबसे पहला जो सिग्नल आता है, सबसे पहले सिग्नल की बात करेंगे तो EMMC को सबसे पहले सिग्नल चाहिए होता है डाटा। कौन सा सिग्नल होता है दोस्तों? डाटा। उसके बाद दूसरा सिग्नल आता है क्लॉक। उसके बाद अगला सिग्नल आता है डाटा, क्लॉक। उसके बाद अगला होता है CMD। उसके बाद इसको अगला सिग्नल चाहिए होता है वोल्टेज, जिसको हम लोग बोलते हैं VCC। उसके बाद अगला चाहिए होता है VCCQ। एक पे आता है 1.8 वोल्टेज, दूसरे पे आता है 2.8 वोल्टेज। उसके बाद एक चाहिए होता है ग्राउंड, GND। इसी को हम लोग इसकी भाषा में हम लोग बोलते हैं ISP pin. क्या बोलते हैं दोस्तों? ISP pin. आप इस EMMC IC के अंदर सॉफ्टवेयर को रीड राइट कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर को डालने के लिए, निकालने के लिए इन तीन पॉइंटों की जरूरत पड़ती है और ये वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है, जिससे हमारी EMMC IC को सप्लाई जाती है और हमारी EMMC IC active होती है। हमारे मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर सबसे पहले CPU पे आता है, CPU के माध्यम से फिर हमारा कहाँ पर जाता है? EMMC IC के अंदर जाता है। तब हमारी EMMC IC software को आदान प्रदान करती है, डाटा को रीड राइट करती है। EMMC IC आती है जो अलग अलग डिजाइन की आती है। मोस्टली अगर देखा जाए तो आज के डेट में EMMC IC जो आ रही है वो 4 से 5 डिजाइन में आ रही है और सभी मोबाइल फ़ोन में वो एक दूसरे के फ़ोनों में लगती है। अब आपके मोबाइल फ़ोन में EMMC IC कौन सी कंपनी की लगी है? किंगस्टन की लगी है, स्कैंडिस की लगी है, हाइनेस की लगी है, साइनस की लगी है। उसमें बहुत सारी EMMC एक दूसरे में चेंजेस हो जाती हैं। वो डिटेल के बारे में मैं आपको आगे से बात करूंगा। अभी फिलहाल हम लोग इसको हार्डवेयर के बारे में समझते हैं कि EMMC IC board में पहचाना कैसे जाता है। EMMC IC खराब हो जाती है तो हमने आपको बताया क्या क्या हमारे हैंडसेट में प्रॉब्लम्स आती है कि हमारा सेट डेड हो जाता है, लोगों पर खड़ा हो जाता है, रीस्टार्ट हो जाता है, या इस तरीके से ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं। तो बोर्ड में पहचानने का तरीका क्या होता है? CPU को पास में लंबी सी लगी होती है। EMMC IC को काम करने के लिए दो तरह के वोल्टेज चाहिए होते हैं, VCC, दूसरा होता है VCCQ। तब हमारी EMMC IC active होगी, EMMC IC चालू होगी। तो ये मैंने बोर्ड में पहचानने का तरीका बताया कि EMMC IC को कैसे पहचानेंगे, कौन कौन कंपनी है जो EMMC IC को बना रही है, EMMC बनाने के बाद आपको दे रही है और आप उनको बोर्ड में पहचानेंगे। अब लोग मैं आपको और भी सारी EMMC IC के बारे में एक एक करके मैं आपको दिखाता हूँ और कैमरे से आपको समझाता हूँ। देखिए, एक तो डिजाइन की तुम्हारी ये होती है, इसमें से ये जितनी सारी पिनें होती हैं ये सारी पिन काम की होती हैं, और ये जो ऊपर की पिनें होती हैं ये तुम्हारी एक्स्ट्रा होती हैं, इनका कोई ज़रूरत नहीं रहता। देखिए इस पिनों की नथिंग, कोई काम का नहीं है, सिर्फ हमारे ये जितनी ये सारी पिनें हैं इन सारी पिनों की ज़रूरत रहती है। इसमें से और भी बहुत सारी पिनें होती हैं, बहुत सारी से पिनों में कुछ पिनें ग्राउंड होती हैं, कुछ पिन जो होती हैं NC होती हैं, कुछ पिन सप्लाई की होती हैं, कुछ पिन सिग्नल की होती हैं, कुछ पिन डाटा की होती हैं। तो जो इस तरीके से होती है। अच्छा, जो हमारी emmc IC होती है, इस IC के अंदर भी दो पार्ट हो जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर दो पार्ट होते हैं। एक तो तुम्हारा पार्ट होता है जिसको हम लोग स्टोरेज पार्ट बोलते हैं, उसके बाद दूसरा पार्ट जो आ जाता है इसको हम लोग रैम भी बोलते हैं। रैम का मतलब होता है जो प्रोसेसिंग स्पीड इसके लिए जानी जाती है, स्टोरेज जो होता है वो तुम्हारा डाटा के लिए जाना जाता है। तो ये जो emmc IC होती है, इस emmc IC के दो पार्ट हो जाते हैं, एक पार्ट हो जाता है स्टोरेज का, दूसरा पार्ट हो जाता है इसके अंदर रैम का। अब मैं आपको दूसरी IC दिखाता हूँ। ये तो एक आपने एक डिजाइन की देख लिया, दूसरी डिजाइन की मैं आपको दिखाता हूँ। ये अगर आप देखेंगे तो इस IC के अंदर भी ये जितनी सारी पिनें दी हुई हैं ये एक्स्ट्रा पिन है, इनकी कोई खास ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारी ये ही लगी है। इसमें से कुछ पार्ट हमारा स्टोरेज के लिए हो जाता है, कुछ पार्ट हमारा रैम के लिए हो जाता है। तो ये हमारा इस तरीके से इसको हम लोग क्या बोलते हैं, emmc IC। अब मैं तुमको दूसरे डिजाइन के दिखाता हूँ। एक फिर आपकी ये डिजाइन की आती है, इसके अंदर आप देखेंगे तो एक ये डिजाइन है, इसके अंदर ये जो पिन होती हैं इनकी पिन को कोई खास ज़रूरत नहीं है, और हमारे ये पिन जो होती हैं ये काम की होती हैं। तो जितने भी emmc IC, मैं आपको सारी IC को एक बार वन बाई वन करके आपको स्टेप बाय स्टेप आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले emmc IC आपकी ये आती है, उसके बाद दूसरी emmc IC जो होती है वो आपकी ये आती है, उसके बाद तीसरी emmc IC जो होती है वो आपकी आती है। एक और तरीके की है लेकिन अभी मेरे पास नहीं है, और आप चाहें तो उसको गूगल पे इंटरनेट सर्च करके देख सकते हैं। वो स्क्वायर फॉर्म में होती है, चौकोर होती है, स्क्वायर फॉर्म में होती है। तो तीनों डिजाइन की मैंने आपको रख दिया है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। जो फोर्थ डिजाइन की होती है सेम इसी तरीके से होती है, लेकिन उसकी जो पिन्स होती हैं वो बीच में होती हैं।
ऐसे इसके मिडिल में पिन होती है। तो इस तरीके से ये emmc IC होती है। emmc IC से ख़राब होने से मैंने आपको बताया क्या क्या सारी प्रॉब्लम आती हैं और सॉफ्टवेयर से संबंधित जो भी सारी प्रॉब्लम आती है या शायद डेड हो जाता है या बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो emmc IC की वजह से आती है। तो दोस्तों आप लोग बोर्ड में emmc IC को आसानी के साथ में पहचान सकते हैं, या एक बोर्ड के अंदर emmc IC हटा हुआ है तो उसको भी मैं आपको डिस्प्ले करके दिखा देता हूँ ताकि आप लोग देख करके अच्छे तरीके से IC को पहचान सकें और IC के बारे में आप मास्टर हो सकें। ये देखिए, ये क्वालिकॉम CPU लगा है, तो इस CPU के पास में जो ये IC लगी है ये तुम्हारी कौन सी IC है, emmc IC है। तो दोस्तों आज मैंने आपको जो वीडियो में बताया कि हमने emmc IC के बारे में इन्फॉर्मेशन दिया कि emmc IC को बोर्ड में कैसे पहचानते हैं, कितनी कंपनी की आती है, कौन कौन सी कंपनी emmc IC को बनाती है, कितने अंदर उसके अलग अलग पिन के स्ट्रक्चर होते हैं, कैसे उसके डिजाइन होते हैं, ये आज की वीडियो में मैंने इतना आपको बताया हुआ है। तो अगर आपके पास कोई भी हैंडसेट आता है, वो हैंडसेट डेड हो जाता है या डेड मोबाइल फ़ोन आपके पास आता है, वो ऑन नहीं हो रहा है, सब कुछ सही बता रहा है, तो आप emmc IC को हल्का सा हीट करके भी मोबाइल फ़ोन को चालू कर सकते हैं अगर सॉफ्टवेयर संबंधित प्रॉब्लम आती है तो, या emmc IC को रिवॉल्व कर सकते हैं, उसको प्रोग्राम कर सकते हैं, उस पर और भी बहुत सारे काम होते हैं, वो सारे काम किए जाते हैं। वो DC supply की मशीन के एम्पियर रीडिंग के अकॉर्डिंग हम लोग काम करते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो में मैंने आपको emmc IC के बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन दिया है कि emmc IC को बोर्ड में कैसे पहचानेंगे, कैसे दिखती है और पहचानने का तरीका क्या होता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो से जुड़े रहें या इससे संबंधित भी मैंने और भी पहले वीडियो डाला है, उन वीडियो को भी देखें। अगर IC के बारे में अगर आपको एक दो ही वीडियो मिला है तो कम से कम इसका 12, 15, 14 वीडियो आपको मिलने वाला है। सारे वीडियो को आप अच्छे से देखें। और अगर इसी तरीके से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन कर सकते हैं। ये ट्रेनिंग सेंटर जो पड़ता है ये अपना कानपुर में पड़ता है, कानपुर उत्तर प्रदेश के अंदर आता है। ये ट्रेनिंग सेंटर सागर मार्केट में है और कानपुर रेलवे स्टेशन जो कानपुर सेंट्रल, कानपुर घंटाघर जिस नाम से बोला जाता है या कानपुर सेंट्रल नाम से बोला जाता है, इससे मात्र 200-300 मीटर दूरी पर है। आराम से आ सकते हैं। जितने बाहर से हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं वो आराम से आ सकते हैं और ट्रेनिंग लेकर के जा करके अच्छा काम कर सकते हैं। आज दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि आज हमारे पास मयंक स्टूडेंट हैं जो कानपुर के ही फिलहाल रहने वाले हैं। आज उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया हुआ है। उन्होंने काफ़ी टाइम से वीडियो को वॉच कर रहे थे, वीडियो को देख रहे थे। उनका कैफ़े का काम था या फोटो स्टूडियो वगैरह इसका सारा सब कुछ काम करते थे और बेसिक प्रिंट आउट वगैरह फॉर्म भरने का इसका काम करते थे। कह रहे थे कि सर उसका काम कभी हमको मिलता था कभी नहीं मिलता था, लेकिन आपके वीडियो के माध्यम से मैंने काफ़ी चीज़ों को सीखा। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम भी मैंने स्टार्ट कर दिया, डिस्प्ले विस्प्ले बदला, मैंने छोटा मोटा काम भी किया, कुछ मोबाइल फ़ोन बना, कुछ मोबाइल फ़ोन ख़राब हुआ, लेकिन उसमें से कुछ पैसा मैंने कमाया भी। तो इसके बाद हमारे फैमिली घर वालों ने बोला कि या मैंने खुद अपने दिल से सोचा कि यार क्यों ना मैं इसी काम को एक बार अच्छे से पूरा सीख लेता हूँ, अब पूरा सीखने के बाद फिर अच्छे से काम स्टार्ट करूँ ताकि हमको काम करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई दिक्कत ना हो और अच्छे तरीके से काम कर सकें। तो आज दोस्तों उन्होंने अपने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया, अच्छे तरीके से क्लासेस उन्होंने स्टार्ट कर दी। और आप भी अगर इसी तरीके से ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क करें, 6391711711।
6391211211, जिस पे आपको अमित सर से बात होगी और वो आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे, वीडियो कॉल के माध्यम से दिखाएंगे भी कि कैसे क्लासेस चल रही हैं, कैसे ट्रेनिंग दी जाती है, क्या क्या सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं, कैसे रहने की व्यवस्था है, क्या खाने पीने की व्यवस्था है, क्या टूल्स, क्या मशीन, क्या उपकरण से आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा। इन सब चीज़ों के बारे में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप वीडियो कॉलिंग के माध्यम से लाइव कंट्रक्शन कर सकते हैं, सब चीज़ों के बारे में समझ सकते हैं, अपने दिमाग के अंदर जितना सारा डाउट्स है सारे डाउट्स को दूर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।